Welcome to all of you on my YouTube channel. आज का जो हमारा सेशन है वह आधारित होगा childhood pedagogy के क्वेश्चनों पर। तो सीरीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। कुछ ऐसे प्रश्नों को हम यहाँ पर पढ़ेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, या कह सकते हैं ऐसे क्वेश्चन जो काफ़ी बार रिपीट होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कितने प्रश्न ऐसे होंगे जो आपके लिए नए हैं और कितने प्रश्न ऐसे हैं जो आपको आते हैं। सीरीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। सीरीज़ का नाम है माई एग्जाम। टारगेट लेके चलेंगे ctet exam को। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं, हमसे अभी तक नहीं जुड़े हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें और अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि ऐसी अन्य वीडियो हम आपके लिए ला सकें। तो चलिए चलते हैं पहले प्रश्न पर। पहला प्रश्न आपके सामने आ रहा है। पहला प्रश्न है हमारा, प्रक्षेणात्मक अधिगम संप्रत्यय डैश द्वारा दिया गया था। तो हमें बताना है जो प्रक्षेणात्मक अधिगम संप्रत्यय है किसके द्वारा दिया गया था। तो आपके ऑप्शन है, फर्स्ट है टोलमैन, फिर है बंडूरा, फिर है थॉर्नडाइक और लास्ट है कॉलर। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रूल है, आप अपना आंसर बता सकते हैं कि आपको इनमें से कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है जो प्रक्षेणात्मक अधिगम संप्रत्यय से जुड़ा हुआ है। आप अपने कितने प्रश्न सही हुए हमें अपने कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपने कितने प्रश्न ऐसे थे जो आपको आते थे। तो जो हमारा प्रक्षेणात्मक अधिगम संप्रत्यय है ये दिया गया था एल्बर्ट बंडूरा जी द्वारा। दो एल्बर्ट बंडूरा जी ने यह नियम दिया था। प्रक्षेणात्मक अधिगम संप्रत्यय होता क्या है, इसमें एक व्यक्ति या एक बालक कई बार ऐसी स्थिति में आ जाता है तब उसे यह नहीं पता होता कि उसे किस तरह से व्यवहार करना है। तो बालक क्या करता है, वह दूसरे के व्यवहार को देखता है, यानी कि उसका प्रक्षेपण करता है और सीखता है कि उसे इस स्थिति में किस तरह व्यवहार करना है। तो प्रक्षेणात्मक अधिगम संप्रत्यय एक ऐसा नियम है जो सामाजिक व्यवहार को सीखने के लिए बालक को रुचिबद्ध बनाता है और उसे प्रतिबद्ध करता है। साथ ही इसे हम कह सकते हैं व्यवहार का अध्ययन कह सकते हैं या व्यवहार की मॉडलिंग के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो ये इसके दो अन्य नाम है। इसको दिया था एल्बर्ट बंडूरा ने और बंडूरा जी का जन्म हुआ था कनाडा में। तो इस क्वेश्चन से हमें इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा वृद्धि और विकास के सिद्धांतों से संबंधित नहीं है? फर्स्ट है निरंतरता का सिद्धांत, फिर है वर्गीकरण का सिद्धांत, फिर है समन्वय का सिद्धांत और लास्ट है व्यक्तिगतता का सिद्धांत। तो हमें बताइए वृद्धि और विकास का सिद्धांत में से संबंधित नहीं है। आप अपना आंसर बता सकते हैं हमें कि आपको इसमें से कौन सा सही लग रहा है कि वृद्धि और विकास के सिद्धांत से संबंधित नहीं है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वह होगा ऑप्शन नंबर बी, वर्गीकरण का सिद्धांत है जो वृद्धि और विकास से संबंधित नहीं है। ये सिद्धांत वर्गीकरण का सिद्धांत एक गणितज्ञ सिद्धांत है जो गणना के टाइम पर यूज होता है, जबकि निरंतरता का सिद्धांत, समन्वय का सिद्धांत और व्यक्तिगतता का सिद्धांत जुड़ा हुआ है वृद्धि और विकास से। आशा करते हैं आपने भी इसी आंसर का चूज किया होगा। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ध्यान को केंद्रित करने की आंतरिक दशा है। तो ध्यान को केंद्रित करने की आंतरिक दशा बतानी है। फर्स्ट है अवधि, फिर है नवीनता, फिर है रुचि और लास्ट है आकार। तो बताइए आपको कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है, किस प्रश्न का आप चयन करेंगे। तो इसका जो हमारा राइट आंसर रहेगा वह रहेगा रुचि। रुचि एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें बालक अपना ध्यान केंद्रित करता है, यदि उसका जो व्यवहार है आंतरिक स्थिति में वह तभी पूर्ण रूप से एकदम फोकस होगा जब उसकी रुचि उसके अनुसार होगी। तो केंद्रित करने की जो आंतरिक दशा है वह होगी रुचि। आपने भी शायद इसी प्रश्न का चयन किया होगा। चलते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा संप्रत्यय निर्माण का प्रथम सोपान है? हमें बताना है। फर्स्ट है सामान्यकरण, फिर है विभेदीकरण, फिर है प्रत्यक्षीकरण और लास्ट है पृथक्करण। तो बताइए आपको इसका कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है, आप अपना आंसर चूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं संप्रत्यय। संप्रत्यय होता क्या है? संप्रत्यय एक ऐसी स्थिति है जब बच्चे के मस्तिष्क में एक ऐसी अवधारणा बन जाती है कि वह उस स्थिति में किस तरह से परफॉर्म करेगा। तो ये दो प्रकार की होती है, अच्छी और बुरी। तो जब अच्छी स्थिति में बालक परफॉर्म करेगा तो उसके अंदर एक, एक वो बन जाएगी, पूरा क्राइटेरिया बन जाएगा, एक स्थिति बन जाएगी कि इस स्थिति में उसे ऐसा परफॉर्म करना है। तो वो एक अच्छी स्थिति होगी, यानी कि एक पॉजिटिव संप्रत्यय होगा। और कई बार ऐसा हो जाएगा कि उस स्थिति में वह नेगेटिव परफॉर्म करेगा तो होगा नेगेटिव संप्रत्यय। तो संप्रत्यय वह है कि जब बालक के अंदर किसी भी पर्टिकुलर स्थिति में व्यवहार करने की पूरी एक फिलोसफी डेवलप हो जाती है। तो हम क्या कह सकते हैं, इस प्रकार से हम बता सकते हैं, यानी एक प्रत्यक्षीकरण का सिद्धांत है, प्रत्यक्षीकरण से जुड़ा हुआ है कि वह प्रत्यक्ष उस तरह से व्यवहार करेगा संप्रत्यय में। तो आपको पता चल गया संप्रत्यय होता क्या है। संप्रत्यय एक ऐसी स्थिति है जब बालक आ, किसी स्थिति को पूर्ण रूप से जान सकता है कि उसे इस स्थिति में कैसे परफॉर्म करना है, या तो अच्छा करेगा या वह बुरा करेगा। तो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, प्रत्यक्षीकरण। शायद आपने भी इसी प्रश्न को में इसी उत्तर का चयन किया होगा। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कक्षा शिक्षण में पाठ प्रस्तावना सोपान सीखने के किस नियम पर आधारित है? तो हमें बताना है, आपके ऑप्शन है, फर्स्ट है प्रभाव का नियम, फिर है सदस्यता का नियम, फिर है तत्परता का नियम और लास्ट है सहचर्या का नियम। आप अपने आंसर का चूज करिए कि क्या आप आंसर लगाएंगे इसका। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वह होगा तत्परता का नियम। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ सही रहेगा। कक्षा शिक्षण में पाठ प्रस्तावना सोपान सीखने में तो हमें देखिए तत्परता का नियम होता है, एक, एक प्रभाव का नियम होता है और एक अन्य नियम होता है। तीन नियम हैं जो तीनों नियम थॉर्नडाइक द्वारा दिए गए थे। तो जो पाठ प्रस्तावना का नियम होता है वह तत्परता के नियम पर आधारित होता है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा प्रासंगिक अंतर्बोध प्रशिक्षण, जिसे हम कहते हैं टेट का विकास डैश द्वारा दिया गया था। तो मैं बताना है किसके द्वारा दिया गया था। फर्स्ट है साइमंड, फिर है होल्टेजमैन, फिर है मरे और लास्ट है बेलिक। तो बताइए आप इसका क्या ऑप्शन चूज करेंगे। आप अपना आंसर चूज कर सकते हैं। इसका राइट आंसर होगा मरे, ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही होगा। ठीक है, मरे द्वारा यह सिद्धांत दिया गया था प्रासंगिक अंतर्बोध प्रशिक्षण का। चलते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट है हमारा, यह आवश्यक नहीं कि उच्च बुद्धि वाले बच्चे डैश में भी उच्च होंगे। फर्स्ट है हमारा सृजनशीलता, फिर है अध्ययन, फिर है विश्लेषण और लास्ट है अच्छे अंक प्राप्त करने में। तो बताइए आप इसका क्या आंसर चूज करेंगे। आप अपना आंसर दे सकते हैं। इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, सृजनशीलता। सृजनशीलता होती क्या है? सृजनशीलता एक ऐसी स्थिति होती है जब बच्चा कैसे अपनी थॉट, किस तरह से बालक की थॉट है, किस तरह से वह व्यवहार करता है, किस तरह से उसके मनोभाव हैं, तो वह एक सृजनशीलता होती है, किस तरह से वह एक सिचुएशन में व्यवहार करेगा, तो वह एक सृजनशीलता की स्थिति होती है। तो एक उच्च कोटि का बालक जिसकी बुद्धि काफ़ी उच्च है, उसमें यह नहीं है कि वह सृजनशीलता भी उसकी उच्च होगी, यानी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्थिति। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। इसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सृजनशीलता। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन कहलाता है। तो अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन क्या कहलाता है? इसके ऑप्शन है, फर्स्ट है स्मृति, फिर है सीखना, फिर है प्रेरणा और लास्ट है चिंतन। तो आप अपना आंसर चूज करिए, बताइए आप कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही करेंगे। इसका आंसर होगा हमारा सीखना, यानी कि जब बच्चे का व्यवहार में परिवर्तन होता है तो वह उस चीज़ में निपुण हो जाता है और वह उस चीज़ को जब निपुण हो जाता है तो हम कह सकते हैं वह सीखना है। बच्चे का व्यवहार कब चेंज होता है तो उसे कहते हैं हम सीखना, अनुभव द्वारा। शायद आपने भी इसी प्रश्न का चयन करा होगा। चलेंगे नेक्स्ट पर। नेक्स्ट है हमारा, शिशु का अधिकांश व्यवहार आधारित होता है। हमें बताना है शिशु का अधिकांश व्यवहार आधारित होता है। फर्स्ट है मूल प्रवृत्ति पर, फिर है नैतिकता पर, फिर है वास्तविकता पर और लास्ट है ध्यान पर। तो बताइए आप अपना आंसर कौन सा चूज करेंगे, मूल प्रवृत्ति पर, नैतिकता पर, वास्तविकता पर या फिर ध्यान पर। इसका हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, मूल प्रवृत्ति पर। तो शिशु का जो अधिकांश व्यवहार है वह उसकी मूल प्रवृत्ति पर आधारित होता है, क्योंकि उसे जो बच्चा शिशु होता है, छोटा बालक, ना तो उसे नैतिकता का पता होता है, ना उसे वास्तविकता का पता होता है, ना अच्छे का ना बुरा का। तो वह सिर्फ अपनी मूल प्रवृत्तियों पर ही केंद्रित करता है अपना ध्यान। तो उसका व्यवहार आधारित होता है मूल प्रवृत्ति पर। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान को दूसरी परिस्थिति में उपयोग करना कहलाता है। आपके ऑप्शन है, फर्स्ट है सीखने की विधियां, फिर है सीखने में स्थानांतरण, फिर है सीखने में पठार और लास्ट है सीखने में रुचि। तो बताइए आपका आंसर क्या होगा। आप अपना आंसर चूज कर सकते हैं। इसके लिए क्या राइट आंसर आप चूज करेंगे। तो इसका हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सीखने में स्थानांतरण, यानी एक स्थिति में अर्जित ज्ञान को दूसरी स्थिति में परिवर्तित करना सीखने का स्थानांतरण है। जैसे कि एक बालक ने सीखा दो प्लस दो, तो जब वह मार्केट जाता है तब वह दो वस्तुएं खरीदता है और सेम प्राइस पर, और वह वहाँ पर उस ज्ञान का यूज़ करता है टू प्लस टू, और वहाँ उतने ही पैसे उसे दुकानदार को देता है। तो वहाँ सीखने के स्थानांतरण का वह उपयोग करता है। ऑप्शन बी यहाँ सही रहेगा। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संख्यांकी में वह रेखाचित्र जिसमें आवर्तियों को स्तंभों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है कहलाता है। हमें बताना है। ऑप्शन है स्तंभाकृति, फिर है आवर्ती बहुभुज, फिर है संचयी आवर्ती और लास्ट है रेखाचित्र। तो बताइए आपका आंसर क्या होगा इस प्रश्न के लिए। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वह होगा स्तंभाकृति। ऑप्शन नंबर ए यहाँ सही होगा। संख्यांकी में वह रेखाचित्र जिसमें आवर्तियों को स्तंभों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है वह स्तंभाकृति कहलाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास की किस अवस्था में बुद्धि का अधिकतम विकास होता है? तो बुद्धि का विकास अधिकतम होता है हमें बताना है। फर्स्ट है बाल्यावस्था, फिर है शैशवावस्था, फिर है किशोरावस्था और लास्ट है प्रौढ़ावस्था। तो चूज करिए आप अपना ऑप्शन कौन सा सही होगा इस प्रश्न के लिए। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, किशोर अवस्था। तो किशोर अवस्था में बच्चे की बुद्धि का अधिकतम विकास होता है। बच्चा अपना माइंड काफ़ी जगह यूज़ करता है, काफ़ी जगह वह कार्य करता है, तो उस स्थिति में बच्चे का माइंड काफ़ी जगह डेवलप हो जाता है, तो वह है किशोर अवस्था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ हमारा सही होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्दृष्टि इनसाइट द्वारा सीखने का सिद्धांत में कोहलर ने प्रयोग किया था। तो हमें बताना है कोहलर ने अपने अंतर्दृष्टि के सिद्धांत में किस जानवर का प्रयोग किया था। फर्स्ट है कुत्ते पर, फिर है वन मानुष पर, लास्ट सी है हमारा बिल्ली पर और लास्ट है चूहे पर। तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। आप अपना आंसर चूज कर सकते हैं।
इसका हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, वन मानुष पर। तो वन मानुष पर इन्होंने कोहलर जी ने अपना प्रयोग किया था और वन मानुष का नाम था सुल्तान और इन्होंने टोटल प्रयोग किए थे वन मानुष पर सिक्स। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किस विधि का उपयोग स्मृति को मापने के लिए नहीं किया जाता? तो मैं बताना है स्मृति होती है मेमोरी पावर। फर्स्ट है हमारा प्रत्याहन विधि, फिर है तार्किक विधि, फिर है पहचान विधि और लास्ट है पुनः सीखना विधि। तो बताइए आपका ऑप्शन कौन सा सही रहेगा इस प्रश्न के लिए। आप अपना आंसर चूज करिए। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, तार्किक विधि। तो तर्क विधि होती है जब हम तर्क लगाते हैं, तर्क तब लगाते हैं जब हमारे आगे काफ़ी सारी वस्तुएं रखती होती है, उस पर तर्क के आधार पर हम सही प्रश्न को चूज करते हैं। जबकि स्मृति होती है याद रखने की, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा, जो कि स्मृति से मापने से नहीं जुड़ा हुआ है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट है मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान है। फर्स्ट है विषय केंद्रित शिक्षा, फिर है शिक्षक केंद्रित शिक्षक केंद्रित शिक्षा, फिर है क्रिया केंद्रित शिक्षा और लास्ट है बाल केंद्रित शिक्षा। तो आप अपना आंसर चूज करिए, क्या इसका सही आंसर होगा। इसका सही आंसर हमारा होगा मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान है बाल केंद्रित शिक्षा। तो आजकल की जो शिक्षा है, तो हमारा इसका आंसर आपको पता ही है, बाल केंद्रित शिक्षा होगा। आजकल की शिक्षा पूर्ण रूप से बाल केंद्रित है। ऑप्शन डी यहाँ बिल्कुल सही होगा, बाल केंद्रित शिक्षा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम नेक्स्ट सीरीज में डेवलप करेंगे। इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट पार्ट है। तो सीरीज यहाँ पर समाप्त होती है। आशा करते हैं आपको अच्छी लगी हुई। कितने प्रश्न आपके सही हुए हैं आपको हमारे कमेंट सेक्शन में बताना है कि कितने प्रश्न आपको आते थे, कितने आपके सही हुए। और अपने आप फ्रेंड सर्कल में वीडियो को जरूर शेयर करिएगा। धन्यवाद for this type of video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।